Hello students, welcome to the class. Plant Physiology unit हमने स्टार्ट करी हुई है, जिसमें कि बहुत सारे टॉपिक्स हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। सी थ्री साइकिल के बारे में हमने पढ़ा था प्रीवियस लेक्चर में। C three cycle, sorry C four, C three cycle पढ़ी, पढ़ चुके हैं, सी फोर साइकिल पढ़ चुके हैं। अभी CAM cycle पढ़ेंगे, यानी कि Crassulacean Acid Metabolism। इसको हम क्या कहते हैं, डायर्नल एसिड साइकिल भी कहते हैं। क्यों कहते हैं डायर्नल एसिड साइकिल? क्योंकि जो ऑर्गेनिक एसिड का फॉर्मेशन हो रहा है उसमें क्या है, डायर्नल मतलब डे और नाइट का रोल है। ठीक है, डे और नाइट का रोल कैसे है उसको हम यहाँ पर अभी देखेंगे। तो, अ, इसको हम समझते हैं कि CAM cycle जो है कौन से प्लांट्स में होती है। देखिए, ज़्यादातर सक्लेंट्स प्लांट्स में होती है। सक्यूलेंट प्लांट्स मतलब जो आप समझिए कि डेजर्ट एरिया में रह रहे हैं। ठीक है, कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनको हम कैम प्लांट्स कहते हैं। क्यों कहते हैं कैम प्लांट्स? क्योंकि उनके अंदर क्या होती है, CAM cycle यानी कि Crassulacean Acid Metabolism चलता है। इनके पास क्या होता है, ऐसे प्लांट्स के पास स्कोटो एक्टिव स्टोमेटा होते हैं। स्कोटो एक्टिव स्टोमेटा वो स्टोमेटा होते हैं जो नाइट में ओपन होंगे और डे में क्लोज हो जाएँगे। ये स्टोमेटा नाइट में ओपन होंगे, इस वजह से ये प्लांट्स के अंदर जो सी ओ टू फिक्सेशन होता है वो नाइट में होता है, लेकिन जो शुगर का सिंथेसिस होगा वो डे में ही होगा। क्यों? क्योंकि जो रुबिस्को एंजाइम है वो डे में एक्टिव होगा, तो शुगर का सिंथेसिस डे में होगा, लेकिन जो सी ओ टू फिक्सेशन है वो नाइट में होगा। क्यों? क्योंकि स्कोटो एक्टिव स्टोमेटा है, यानी कि ऐसे स्टोमेटा जो सिर्फ नाइट में ओपन हो रहे हैं। कैम प्लांट्स के एग्जाम्पल क्या है? Sedum, kalanchoe, pineapple and opuntia. अब जो सी ओ टू फिक्सेशन हुआ है नाइट में यानी कि डार्क में, तो वो सी ओ टू फिक्स करके क्या बनाया सी उसने? ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। किसकी हेल्प से? एंजाइम पेप कार्बोक्सिलेज, उसकी हेल्प से बनाया है। अब क्या होता है कि ये सी ओ टू आती कहाँ से है जो फिक्स हो रही है? ये सी ओ टू कुछ तो आती है एटमॉस्फेयर से और कुछ आती है by the breakdown of starch. जब रेस्पिरेशन प्रोसेस होता है स्टार्च ब्रेकडाउन होती है, कुछ सी ओ टू वहां से आती है। अब ये ऑक्सैलो एसिटिक एसिड जो है वो मैलिक एसिड में कन्वर्ट होता है और ये मैलिक एसिड जो है वैक्यूल्स में स्टोर हो जाता है। ठीक है, अब कैम प्लांट्स के पास कैल्विन साइकिल के भी कुछ एंजाइम्स होते हैं। कैल्विन साइकिल के एंजाइम्स होते हैं तो उसका क्या फायदा है कि जब दिन में, पहले तो रात में मैलिक एसिड जो है वो वैक्यूल्स में स्टोर हो गया, लेकिन दिन में क्या होता है, ये मैलिक एसिड ब्रेक होता है। मैलिक एसिड ब्रेक होके क्या बनाता है, पायरुवेट बनाता है और सी ओ टू बनाता है।
अब ये CO2 जो होती है, ये कैल्विन साइकिल में एंटर कर जाती है और जो पायरुवेट होता है, उससे हमारा क्या होता है, फॉस्फोइनोल पायरुवेट दोबारा से रीजनरेट हो जाता है, ताकि इसकी हेल्प से आगे जाके दोबारा से रात में CO2 का फिक्सेशन हो पाए। अब जो सकलेंट प्लांट्स होते हैं, इसीलिए therefore they synthesize plenty of organic acid from CO2 during the night. Night के टाइम में जब CO2 fixation होता है तो उस टाइम पे बहुत सारे ऑर्गेनिक एसिड सिंथेसाइज कर लेते हैं ये कैम प्लांट्स या सकलेंट प्लांट्स, और दिन के टाइम पे जब स्टोमेटा क्लोज होता है उस टाइम पे बहुत सारे कार्बोहाइड्रेट सिंथेसाइज कर लेते हैं ये प्लांट्स, ठीक है। अब कैल्विन साइकिल के जैसे CAM cycle भी मीजोफिल सेल्स में होती है, ठीक है, और लेकिन इसमें क्या होता है कि क्लोरोप्लास्ट डायमॉर्फिज्म नहीं होता। सी फोर प्लांट्स में हमने पढ़ा था क्रैन्स एनाटॉमी होती है, यानी कि मीजोफिल और बंडल शीथ सेल्स प्रेजेंट होते हैं वॉस्कुलर बंडल्स के दोनों साइड में रिंग की फॉर्म में, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, जब मीजोफिल सेल अलग है, बंडल शीथ सेल अलग है, तो उनके अंदर जो क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है वो भी शेप और साइज स्ट्रक्चर में अलग होता है। लेकिन इसीलिए हम बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट डायमॉर्फिज्म, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट टू टाइप का होता है मॉर्फोलॉजी में, बंडल शीथ सेल का अलग और मीजोफिल सेल का अलग। लेकिन CAM cycle में ऐसा कुछ नहीं होता, ये सिर्फ मीजोफिल सेल्स में होती है, इसीलिए क्लोरोप्लास्ट डायमॉर्फिज्म नहीं होता। क्या होता है कि जो कैम प्लांट्स, जो सकलेंट प्लांट्स होते हैं, जो डेजर्ट में रहते हैं प्लांट्स, उनके अंदर ये CAM cycle होती है। अब वो जो स्लो ग्रोइंग प्लांट्स हैं उनके अंदर CAM cycle होती है, इसकी वजह से उनका जो फोटोसिंथेटिक रेट है वो स्लो रहता है। लेकिन जो ऐसे प्लांट्स हैं जिनके अंदर सी फोर साइकिल हो रही है, उनका फोटोसिंथेटिक रेट हाई हो जाता है, क्योंकि सी फोर प्लांट्स ज़्यादा एफिशिएंट है। हम ऑलरेडी सी फोर साइकिल में इसको स्टडी कर चुके हैं। CAM plants they are although not as efficient as C four plants, उतने ज़्यादा एफिशिएंट तो नहीं है सी फोर प्लांट्स की तरह, लेकिन डेफिनेटली आप ऐसा कह सकते हो कि कैम प्लांट का ये एडवांटेज है कि आप इसको एडवर्स कंडीशन में भी ग्रो करा सकते हैं। कैसे एडवर्स कंडीशन में? जहाँ पे एक्सट्रीम डेसिकेशन, बहुत ज़्यादा सूखा पड़ जाए तब भी आप इसको ग्रो करा सकते हैं, ठीक है। ये फिगर से आप समझा सकते हैं। नाइट के टाइम पे क्या होता है, स्टोमेटा ओपन होते हैं, ओपन होते हैं तो क्या होता है, CO2 का फिक्सेशन कैसे हुआ, ये CO2 आई और फिर फाइनली क्या हुआ, फॉस्फोइनोल पायरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम की हेल्प से CO2 का फिक्सेशन हो गया। इसको हमने बोला प्राइमरी कार्बोक्सिलेशन, और C4 acid बन गया, यानी कि ऑक्सैलो एसिटिक बन गया। फिर ये oxalo acetic acid malic acid में कन्वर्ट हुआ और ये मैलिक एसिड जाके वैक्यूल के अंदर स्टोर हो गया। फिर दिन के टाइम पे क्या होता है कि ये मैलिक एसिड ब्रेक कर गया, इसमें से CO2 अलग हो गया, पायरुवेट अलग हो गया, ठीक है। CO2 जो था वो कहाँ चला गया, CO2 चला गया ये कैल्विन मैंसल साइकिल यानी कि C3 cycle में, जहाँ पे रुबिस्को एक्टिव था।
उसने दोबारा से यहाँ पे कार्बोक्सिलेशन कराया, इसको बोला सेकेंडरी कार्बोक्सिलेशन। अब ये जो हमारा सी थ्री एसिड बच गया, ये इधर स्टार्च दिख रहा है आपको, इससे जाके क्या होगा, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट रीजनरेट हो गया। तो ये पूरा साइकिल होता है स्टोमेटा जब क्लोज होंगे या ओपन होंगे डे में और नाइट में। सो होप आपको क्लियर हो गया होगा CAM cycle का क्या प्रोसीजर है। Notes are very easy, easy language में आपको एक्सप्लेनेशन भी मिला है। You can copy down the notes in your notebook, दो बार आप रीड करेंगे आपको और ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। Stay tuned with classes, meet you soon in the next class. Till then, uh, stay tuned with Concepts and Notes Academy by Ayushi. Thank you.